नमस्कार दोस्तों, मैं शिवप्रिया सिंह स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे इस खास शो में। भारतीय संस्कृति में sanskar, रीति रिवाज, परंपराओं का बहुत महत्व है, लेकिन बहुत से लोगों को रीति रिवाज, sanskar या परंपराओं के धार्मिक एवं वैज्ञानिक कारणों का पता नहीं होता। इसलिए ज़रूरी है कि हम इन चीज़ों के मायने को समझें। दोस्तों, हिंदू धर्म में माथे पर तिलक लगाना काफ़ी महत्वपूर्ण माना गया है। पूजा के समय मंदिर जाने पर या कोई अनुष्ठान करवाने पर तिलक लगवाया जाता है। ये संस्कृति प्राचीन काल से चली आ रही है। तिलक भी अलग अलग प्रकार के होते हैं। आपने देखा होगा कि वैष्णव तिलक जो होते हैं वो यू शेप के होते हैं, जो शैव्य होते हैं, जो शिव की आराधना करते हैं, वो त्रिपुंड धारण करते हैं। किसी के माथे पर तिलक लगा देखकर हमारे मन में ये सवाल कई बार आता है कि तिलक लगाने के फायदे क्या हैं? क्या ये महज दूसरे के सामने दिखावे के मकसद से लगाया जाता है या फिर तिलक धारण करने के कुछ वैज्ञानिक आधार भी हैं? दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हिंदू धर्म में तिलक लगाने के पीछे धार्मिक एवं वैज्ञानिक कारण क्या है। धार्मिक मान्यता के मुताबिक मस्तिष्क के बीचों बीच भगवान विष्णु का निवास होता है। उस स्थान पर ही तिलक भी लगाया जाता है। मान्यता है कि इससे भगवान विष्णु प्रसन्न रहते हैं। महिलाएं इसे माता रानी का आशीर्वाद मानकर मस्तिष्क पर लगाती हैं। इसके अलावा इस स्थान को त्रिवेणी या संगम भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर शरीर की तीन नाड़ियाँ एक साथ मिलती हैं। यही स्थान मन का गुरु का भी होता है, इसलिए इसे काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। इस स्थान पर तिलक लगाने से मन की एकाग्रता बढ़ती है और व्यक्ति का तेज बढ़ता है। हिंदू धर्म में संगम तट पर गंगा स्नान के बाद तिलक लगाया जाता है। मान्यता है कि इससे मोक्ष की प्राप्ति होती है। धार्मिक रूप से चंदन, रोली, हल्दी, कुमकुम और भस्म के तिलक का अलग अलग महत्व है। अब अगर वैज्ञानिक तौर पर हम बात करें तो हमारे शरीर में सात चक्र होते हैं। इन्हें ऊर्जा का केंद्र माना जाता है। मस्तिष्क के बीचों बीच आज्ञा चक्र होता है। यही स्थान पाइनियल ग्रंथि का होता है। जब उस स्थान पर तिलक लगाया जाता है तो पाइनियल ग्रंथि का उद्दीपन होता है। इससे शरीर के सूक्ष्म और स्थूल अवयव जागृत होते हैं। मस्तिष्क पर तिलक लगाने से और सेरोटोनिन नामक रसायन का स्राव भी संतुलित रहता है। इससे मस्तिष्क शांत होता है, एकाग्रता बढ़ती है, गुस्सा और तनाव कम होता है और सकारात्मक सोच विकसित होती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।